दोस्तों गर आप भी भारत के पूर्व कप्तान महिंदर सिंग धोनी के प्रिशन सा कहता हूं हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों आज के दिन खेले गए मुकाबले में जिस तरह से केल राहूल ने खतरनाक बलेबासी करते हुए शतक जड़ा है उससे वो विश्व के सभी क्रिकेटरों को अपना दीवाना बना लिया है दोस्तों आपको बता दे कि आज के दिन के खेले गए मुकाबले में केल राहूल और मयंग अगरवाल ने बारतिय टीम को एक महतरी शुरूआ दिलाई जिसकी बदौलत आज के दिन का खेल खत्म होने पर बारतिय टीम मातर तीन विकेट खोकर 272 रनों का विशाल स्कोर खड़ा कर पाई है और वहीं केल राहूल की पारी में लगाए गए एक शक्के पर भारतिय टीम के पूर्व महान कप्तान और शांदार विकेट कीपर बलेबास महिंदर सिंग दोनी ने अपना एक बयान दिया है तो चलिए हम आपको बताते हैं क्या कहा महिंदर सिंग दोनी ने लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है तो वो है भारतिय टीम के उप कप्तान केल राहूल दोस्तों आपको बता दे कि केल राहूल ने 222 गेंद खेलते हुए 120 रणों की धमाकेदार पारी खेली जिसमें उन्होंने 16 चौक के और एक गगन चुम्बी चक्का लगाया उनकी इस पारी की बतौलत पहले दिन का खेल खत्म होने तक भारतिय टीम एक बेहद मजबूत इस्तिती में पहुँच चुकी है जहां से साउथ अफरिका कवापसी करपाना बेहद ही मुश्किल लग रहा है और वही उनके जोडीदार मयंग अगरवाल ने भी शांदार बलेबाजी करते हुए 60 रनों की बहतरीन पारी खेली जिसमें उन्होंने 9 बहतरीन चौक के भी लगाए हलाकि वो शतक से चूक गए लेकिन उनकी पारी की बदौलत भारतीय टीम एक अच्छी इस्तिती में है दोस्तों वहीं केल राहुल ने केशव महराज की गेंद पर मिड विकेट के उपर से एक बहतरीन चक्का लगाया था जिसको देखकर भारत के पूर्व महान कप्तान और विश्व के सर्वस्रेश्ट फिनिशर महेंदर सिंग दोनी भी हैरान रह गए जि हाँ दोस्तों महेंदर सिंग दोनी ने केल राहुल की तारीफ करते हुए कहा कि उन्होंने जिस तरीके से वो चक्का लगाया वो शांदार था क्योंकि वो उस समय अपने शतक के बेहत करीब थे और उस समय में उनका ये चक्का लगाना दर्शनीय था उन्होंने आगे कहा कि जिस तरह से राहुल ने चौको चक्को की बरसाथ की वो काबिले तारीफ थी और मुश्किल समय में खेली गई उनकी ये पारी इतिहास में हमेशा याद की जाएगी क्योंकि वसीम के बाद वो दूसरे ऐसे ओपनर है जिनोंने अफरीकी धर्ती पर शतक लगाया हो वहीं दोस्तो महेंदर सिंग धोनी उनके चक्के की तारीफ बार बार करते हुए कहा कि मुझे उनका वो चक्का आज की पारी का बहतरीन लमहा लगा जिसे मेरे साथ वो भी उसे बार-बार देखना चाहेंगे दोस्तो भारतिय पूर्व महान कप्तान महेंदर सिंग धोनी का केल राहुल की ऐसी तारीफ करना ये दर्शाता है कि उनकी पारी एक विश्व इस तरिये पारी है और उनका मुश्किल घडी में लगाया गया चकका पूरे दिन का सबसे बहतरीन शॉर्ट था और शायद 2021 का भी वो बहतरीन शॉर्ट होगा वहीं दोस्तो राहुल की इस बलेबाजी को देखते हुए ऐसा लग रहा है